हाथों में पूजा की थाली, आई रात सुहागो वाली। चांद को देखूं, हाथ में जोड़ूं, करवा चौथ का व्रत मैं तोड़ूं। तेरे हाथों से पीकर पानी दासी से बन जाऊं रानी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह जरूर लिखे। तो चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में जानेंगे करवा चौथ से संबंधित सभी महत्वपूर्ण बातें। करवा चौथ का व्रत इस साल 2024 में कब रखनी है, बहुत रिक्वेस्टेड वीडियो है कि दीदी पहले ही बता दीजिए, हमें पहली बार करनी है। जो भी मेरी बहनें हैं, सब्सक्राइबर्स है मेरी, बहुत ज्यादा एक्साइट हो जाती हैं कि दीदी पहली बार ये व्रत करनी है, कब करनी है, कैसे करनी है, क्या क्या चाहिए, इसके लिए वीडियो एक पहला वीडियो डाल दीजिए कि हम लोग तैयारी करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सभी महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और सभी महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, इस साल 2024 में करवा चौथ का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दूं, कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन हम करवा चौथ का व्रत रखते हैं, ठीक है। तो इस साल 2024 में हम 20 अक्टूबर को करवा चौथ का व्रत रखेंगे। दिन है रविवार, रविवार का दिन है। पति लोगों से बहुत अधिक कार्य कराने की जरूरत है। व्रत में आप लोग बहुत ज्यादा काम मत कीजिएगा। जी मैं मजाक कर रही थी, नहीं तो जो भी पति लोग सुनेंगे कहेंगे कि देखो क्या सिखा रही है, लेकिन ऐसे मैं मजाक कर रही थी। लेकिन रविवार का दिन पड़ा है, बहुत अच्छी बात है कि घर में रहेंगे या तो काम बढ़ाएंगे या तो काम जो है निपटाएंगे, तो देखा जाए कैसे क्या होता है। तो आप लोगों को बता दूं कि रविवार के दिन हम करवा चौथ का व्रत रखेंगे और उसके एक दिन पहले दिन शनिवार के दिन 19 तारीख को हम नहाए खाए करेंगे। तो नहाए खाए करके अच्छे से जैसे व्रत रखा जाता है आपको मालूम ही है, बाल वगैरह धो लेनी चाहिए और धोकर शनिवार को जो लोग नहीं धोएंगे वो व्रत के दिन नहीं धोएंगे। आप लोग हमेशा पूछती हैं दीदी व्रत के दिन बाल धो ले, तो जी नहीं, व्रत के दिन करवा चौथ, तीज, जितिया व्रत के दिन बाल नहीं धोया जाता है, शैम्पू साबुन नहीं लगाया जाता है, कभी ना लगाएं। तो एक दिन पहले आप लोग व्रत में नहीं लिया जाता है, आप लोग धो सकती हैं या आप लोग शुक्रवार को धो लीजिएगा। उसके बाद शुद्ध सात्विक भोजन कीजिएगा। उसके बाद से हम सरगी खाते हैं, इस व्रत में भी सरगी खाया जाता है। तो अगर आप अन्य अनाज वगैरह नहीं खाती हैं तो भी आप लोग जूस, शरबत, ठंडी चीजें पी सकती हैं, क्योंकि ये जो व्रत है ना थोड़ा कठिन कम है, क्योंकि ये 24 घंटे का नहीं है, ये चौदह बारह चौदह घंटे का ही है। चंद्रदेव को अर्घ देकर पूजा पाठ करके और फिर हम ये व्रत खोल देते हैं और तरह तरह के पकवान और जो भी बनाए रहते हैं डिश वगैरह अपने घर में वो खा लेते हैं। तो ये व्रत बहुत अधिक कठिन नहीं है, तो इसलिए सभी सुहागन महिलाएं अपने पति के दीर्घ आयु के लिए ये व्रत रखती हैं। का-, कार्तिक माह में ये व्रत रखा जाता है। आपको बता ही चुकी हूँ, कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष चतुर्थी के दिन आप लोग व्रत रखिएगा 20 अक्टूबर को। और उसके बाद से हम जो है निर्जला ये व्रत और निराहार रखा जाता है। शाम को हम पूजा करेंगे। पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, चतुर्थी तिथि कब से प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, आगे मैं वीडियो में आपको बता दूंगी। तो इसमें जो है सुबह स्नान ध्यान करके ही हमें व्रत रखनी चाहिए। सरगी के समय, सरगी के समय ही स्नान कर ले तो ज्यादा बेहतर है। स्नान करके ही हमें सरगी वगैरह खानी चाहिए। हाथ में पुष्प और जल लेकर आपको संकल्प लेनी चाहिए। साधारण विधि से अपने पूजा मंदिर में जैसे आप लोग प्रतिदिन दैनिक पूजा करते हैं वैसे पूजा कर लीजिएगा। और करने के उपरांत आप जो है, अ, कहीं भी मतलब आराम कर सकते हैं। बहुत अधिक कार्य वगैरह ना करें क्योंकि प्यास लग जाती है। तो इसमें तो चलो प्यास भी लग जाएगी तो बहुत अधिक देर तक हमें नहीं रहनी है, लेकिन उतना ही लोगों से नहीं सहा जाता है। कुछ लोग हैं जो उतना ही में एकदम परेशान हो जाते हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। और इस व्रत को आप लोग पहली बार उठा सकते हैं। जो भी बहनें पूछी हैं दीदी करवा चौथ का व्रत इस साल मेरी शादी हुई है, पहली बार उठाना चाहते हैं, उठा स-, बिल्कुल उठा सकती हैं, एकदम हाथ से जाने मत दीजिएगा। मासिक धर्म में भी ये व्रत आप लोग उठा सकते हैं और आप लोग जो है ऐसे भी उठा सकते हैं। कुछ लोग मासिक धर्म में नहीं उठाते हैं तो आप अपने घर का नियम देख लीजिएगा, क्योंकि जो व्रत है ना फिर अगले साल कैसा समय रहेगा, कैसा परेशानी सामने आके खड़ा हो जाएगा। इसलिए हमारे राज्य में, हमारे घर में बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि जो सामने पड़ा है उसको हमें कर लेनी चाहिए। बाकी टोटल आपकी इच्छा है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। अपने घर के लोगों से भी पूछ लीजिएगा। ये क्लियर हो गया। अगला कार्य क्या है कि आप लोग इस व्रत के लिए लाल पीली ही साड़ी का सिलेक्शन करें। डार्क कलर लाल हो तो ज्यादा बेहतर है। शादी का आप लोग चुनरी वगैरह सिंदूरा अगर गांव घर जा रही हैं तो लेकर आ जाइएगा। ऐसे सब व्रत में अगर शादी की चीजें पहने ओढ़े तो बहुत ही अच्छा होगा। आप लोग चाहे तो अपने शादी के जोड़ा से भी ये व्रत कर सकती है। नया का कोरा का कोई नियम नहीं है, शादी का जोड़ा हो तो अच्छी बात है, या आप लोग कोरा भी ले सकती है। दोनों प्रकार से आप लोग कर सकती हैं, लेकिन अगर खरीद रही हैं तो लाल साड़ी ही खरीदें। ये क्लियर हो गया। ज्यादा लाइट कलर की साड़ियां करवा चौथ के लिए नहीं लेते हैं। अब चलिए आगे जान लेते हैं कौन सी चीजें इसमें हम पुरानी से कर सकते हैं, कौन सी चीजें नई ले सकते हैं।
अगला आप लोगों का प्रश्न है, दीदी जैसे छलनी चलनी जो भी आप लोग कहते हैं, चालन जिसमें हम चंद्रदेव को देखते हैं, उसके बाद अपने पति परमेश्वर जी को देखते हैं, तो वो चलनी क्या हमें हर साल नया लेनी चाहिए? तो जी नहीं, हर साल नया लेने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन मान लीजिए जंग लग गया है, खराब हो गया है, टूट गया हो, छेद हो गया हो, तो ऐसे सब टूटी फूटी चीजों से ना करें। लेकिन सही है, फ्रेश है, अभी तक खराब नहीं हुआ है, तो उसी को आप लोग गंगा जल से छिड़काव करके और फिर उसको पूजा में शामिल कर सकती हैं। ये क्लियर हो गया। और जो भी मिट्टी के बर्तन करवा वगैरह जो भी है वो आप लोगों को नया लेनी है। और करवा माता की फोटो अगर सही कंडीशन में फटा चिटा नहीं है, कथा की पुस्तक है, तो ये सब चीजें नया लेने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन मिट्टी की चीजें अशुद्ध मानी जाती है, वो आप लोग ले लीजिएगा, पहले ही ले लीजिएगा, क्योंकि रविवार का दिन पड़ रहा है तो उस दिन करवा वगैरह ना खरीदे और आप लोग मतलब व्रत के दिन ना खरीदे, क्योंकि रविवार और मंगलवार के दिन मिट्टी की चीजें नहीं खरीदनी चाहिए। इस चीज का आप लोग ध्यान रखिएगा इस बात का। तो पहले ही ऐसे तो पूजा की सामग्री लोग पहले ही खरीद लेते हैं, लेकिन कुछ लोग लास्ट तक का वेट करते हैं, तो मत कीजिएगा, मिट्टी की चीजें आप पहले ही खरीद लें। और अगला आप लोगों का प्रश्न है, दीदी बायना जैसे हम लोग निकालते हैं तो क्या सास को दें या ससुराल पक्ष में सास नहीं है तो तो जी मायके पक्ष में मत दीजिएगा किसी भी प्रकार का दान। आप अपने घर का नियम और रीति रिवाज देख लीजिएगा, लेकिन अगर आप कोई भी दान करते हैं तो ससुराल पक्ष में आप छोटे बड़े किसी को दे सकते हैं, अपने से पूजनीय को दे तो और भी बेहतर है। लेकिन मान लीजिए कोई नहीं है तो अपने ननद, बेटी, भाजी, भगनी किसी को भी आप लोग दे सकते हैं, लेकिन मायके में देने से जरूर आपको बचनी चाहिए। लेकिन कुछ लोगों को ये चीजें अच्छी नहीं लगती, ये बातें, तो आप अपना देख लीजिएगा। मैं कभी किसी को मना नहीं करूंगी, लेकिन बेटी का दान की हो, किया हुआ है, मतलब कोई भी सामग्री और चीज मायके वाले इस्तेमाल करते हैं तो आप ध्यान रखिएगा उन्हीं के ऊपर दोष लगता है, तो ना दे तो बेहतर है। आपके छोटी छोटी चीजों से उनका गुजर नहीं होगा, लेकिन उनके ऊपर दोष लगेगा। किसी भी बेटी को अच्छा लगेगा तो आप ही बताइए, क्या ये अच्छा लगेगा किसी भी लड़की को अपने माँ बाप के लिए? नहीं लगेगा, इसीलिए नहीं देनी चाहिए। बाकी आप लोग खुद ही समझदार है, समझ लीजिएगा। ये क्लियर हो गया। और आप लोग एक चीज और पूछते हैं बार बार कि जैसे करवा चौथ का व्रत है दीदी, मायके ससुराल से ही नियम है क्या उठाना? जी नहीं, ससुराल से उठाए तो और भी बेहतर है। जहां कहीं भी हैं इस साल आप लोग उठा लीजिए, ऐसा कुछ नियम नहीं है कि मायके से उठाते हैं और ससुराल से उठाते हैं। जहां से भी सुहाग वाले व्रत हमें उठा लेनी चाहिए और वेट नहीं करनी चाहिए कि आगे फिर पता नहीं परिस्थिति कैसी रहेगी, उठा पाए या ना उठा पाए, अड़चन आ जाए, तो आप लोग उठा लीजिएगा। और नई साड़ी मान लीजिए जो लोग नहीं खरीदते हैं, अगर उनके पास साड़ी कपड़ा है या जोड़े से अपने करना चाहते हैं, शादी का जोड़ा हो, शादी का लहंगा वाली साड़ी हो या जो भी हो, तो कम से कम लाल चूड़ी चूड़ी भी सुहाग का सबसे बड़ा प्रतीक है। चूड़ी और सिंदूर की डिब्बी हमें जरूर सुहाग वाले व्रत में खरीदनी चाहिए, या किसी भी तीर्थ स्थल पे आप लोग जाते हैं तो चूड़ी और सिंदूर, चूड़ी नहीं भी खरीदते तो सिंदूर और बिंदी का पत्ता जरूर तीर्थ स्थल से खरीद कर लानी चाहिए। ला कर रखिए, बढ़ते जाएगा, कोई बात नहीं, हम रखते जाएंगे, लेकिन खरीदिएगा जरूर। तो चूड़ी करवा चौथ के लिए और सिंदूर की डिब्बी जरूर खरीद लीजिएगा। माता को भी सुहाग की चीजें चढ़ाते हैं, आपको मालूम ही है, तो यही सब खरीदते हैं। और दो कलश चाहिए, कुछ लोग एक ही रखते हैं और एक लोटे पीतल का रखते हैं, एक मिट्टी का रखते हैं, और कुछ लोग दो करवा रखते हैं। टोटी वाला करवा जो है मिट्टी का खरीदना होता है, उसके ऊपर का जो ढक्कन परई होता है वो चाहिए, दो दिया चाहिए और सीख चाहिए, ये सभी चीजें, गेहूं चाहिए। आप अपना नियम देख लीजिएगा, आप लोग कैसे करते हैं। गुलगुले मीठे चीजों से भरा जाता है, चीनी से भरा जाता है, हर घर के नियम परंपरा अलग है। कुछ लोग ड्राई फ्रूट से भरते हैं। तो यही सब करवा चौथ के पूजा विधि के लिए वीडियो है चैनल पे, ओल्ड वीडियो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं मेरे। तो यही सब सामग्री हमें चाहिए, सुहाग की चीजें चाहिए माता को चढ़ाने के लिए, फोटो चाहिए, फोटो अगर पुराना है तो भी चलेगा, सही कंडीशन में है तो। तो आशा करती हूँ कि सब कुछ आपको समझ में आ गई होगी करवा चौथ से संबंधित। और उसके बाद से हम चंद्रदेव को व्रत रखकर शाम को पूजा करते हैं, चंद्रदेव को अर्घ देते हैं, उसके बाद पति पूजन करते हैं। कुछ लोग सेम टाइम वहीं पर अपना व्रत खोल देते हैं चंद्रदेव को अर्घ देने के बाद, लेकिन कुछ लोग वहीं पर हम लोग पति पूजन करके ही व्रत खोलते हैं। और उस दिन हम लोग खीर नहीं बनाते हैं, गुड़ का खीर बनाते हैं। हमारे यहाँ मतलब दूध की चीजें नहीं बनती है। आप लोग अपने घर का नियम देख लीजिएगा, जो बनता होगा बना लीजिएगा। लहसुन प्याज तो नहीं बनानी चाहिए, कुछ लोग नहीं मानते हैं, लेकिन व्रत के दिन मान लीजिए अनाज खाने का अलाउ है तो हमें लहसुन प्याज नहीं खानी चाहिए, बचे तो जरूर बचानी चाहिए। तो चलिए अब आगे जान लेते हैं कि चतुर्थी तिथि कब से प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। तो आपको बता दूं 2024 में करवा चौथ का व्रत हम 20 अक्टूबर दिन रविवार को रखेंगे। चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो रही है 20 अक्टूबर दिन रविवार को सुबह छह बजकर सैतालीस मिनट से, और चतुर्थी तिथि समाप्त हो रही है 21 अक्टूबर दिन सोमवार को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर समाप्त हो जाएगी। ऐसे में उदया तिथि को ध्यान में रखते हुए 20 अक्टूबर को हम व्रत करेंगे। पूजा का शुभ मुहूर्त आपको बता दूं तो शाम पांच बजकर छियालीस मिनट से लेकर सात बजकर नौ मिनट तक आप लोग करवा चौथ की पूजा कर सकते हैं। चंद्रोदय का समय रात आठ बजकर पंद्रह मिनट पर है, लेकिन चंद्रदेव जब दिख जाते हैं तभी हमें पूजा पाठ करके व्रत खोलनी चाहिए, क्योंकि हर क्षेत्र में हर राज्य में अलग-अलग समय पर चंद्र उदय होता है। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आशा करती हूँ कि सभी बातें अभी आप लोगों के समझ में आ गई होगी। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था, फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहां कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। धन्यवाद।